ताजा अप्टेट और लेटस्ट वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें हाइलेंट की गुफा में फंसे बारह बच्चों और उनके फुटबॉल कोच को निकालने के लिए सबसे बड़ा ओपरेशन शुरू किया गया 13 इंटरनेशनल और पांचवाई नेवी सील के गोताखोर गुफा में भेजे गए सूचना के मताबिक 6 बच्चों को गुफा से बाहर निकाल लिया गया है अब 5 बच्चे और एक कोच गुफा के अंदर फंसे हैं गुफा से निकाले गए बच्चों को एमबुले सके जर्ये अस्पताल पहुँचाया जा रहा है मीडिया रिपोर्ट के मताबिक बच्चों को बाहर निकालने के लिए 4 गुफ बनाए गए है पहले गुफ में 4 बच्चे हैं और बाकी गुफ में 3-3 आखिरी गुफ में कोच को रखा गया है एक बच्चे दो गुटा खोर के साथ बाहर आएंगे सभी बच्चे एक साथ बाहर नहीं आपाएंगे अप्रेशन दो से चार दिनों तक चल सकता है शनिवार को गुफा में पानी सबसे कम स्तर पर पहुंच गया था इसके बाद अधिकारियों ने यह फैसला किया बच्चों को निकालने के यह लेह सबसे सही वक्त है अधिकारियों ने कहा है कि गुफा के अंदर के काफी हिस्से में अब पैदर चला जा सकता है मोटर पंप के जरिये गुफा से हजारों लीटर पानी बाहर निकाला गया इससे पहले अधिकारी ने बताया था कि थाइलेंट के गोताखोर इस मिशन का नित्रित्व करेंगे और विदेशी गोताखोर आक्सीजन टेंट लिए हुए होंगे बचाब दल में आस्ट्रेलिया, ब्रिटेन और यूरोप एवम एशिया के अन्य हिस्सों से भी गोताखोर शामिन है यदि आपको हमारे द्वारा बताई गई जानकारी अच्छी लगी तो हमारी वीडियो को लाइक करे और अपने दोस्तों के साथ शेर जरूर करे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद